ये कहानी आज आपके डर को साहस में बदल देगी। बहुत समय पहले की बात है एक बार एक अपराधी को फांसी होनी थी। पर राजा ने उसे दो विकल्प दिया। पहला तो फांसी में लटक कर मरना और दूसरा गुप्त दर्वाजे के उस पार जाना। लेकिन किसी को पता नहीं था कि गुप्त दर्वाजे के उस पार क्या है। अपराधी ये सोचकर डर गया कि उस गुप्त दर्वाजे के उस पार क्या होगा उसने सोचा कि क्या पता गुप्त दर्वाजे की उस पार जंगली जानवर हो सकते हैं, जहरीले सांप हो सकते हैं या भूखे राक्षस हो सकते हैं. इसी डर में उसने फांसी में लटक कर मरना चुना. जब राजा उसे फांसी के लिए ले जा रहा था, तो उस आदमी ने राजा से पूछा, कि महाराज गुप्त दरवाजे के उस पार आखिर क्या है? तो राजा ने fearless